इस नाते भी ग्वालियर से मेरी रिष्टेदारी है और एक भी नाता है मेरा गाउं गायकवार स्टेट का गाउं था और मेरे गाउं में जो सबसे पहली प्रात्विक स्कूल बनी वो गायकवार परिवार ने बनाई थी और मेरा सद्वाग्य है कि मैं बुप्त मैं उस प्रात्विक शिक्षा लेता था वहाँ पर जो स्कूल गायकवार्जी ने बनाई थी साथियो हमार यहां कहा गया है मनस्येकम बचस्येकम कर्मानेकम महात्मा नाम अर्थात सज्जन व्यक्ति जैसा मन में सोचते है वैसा ही कहते भी है और करते भी है यही एक कर्तव्य परायन व्यक्तित्व की पहचान होती है कर्तव्य निष्ट व्यक्ति काकालिग लाब के लिए नहीं बलकी आने वाली पीडियों के भविष्य को उज्वल बनाने के लिए काम करता है एक पुरानी कहावत भी है अगर एक साल का सोच रहे है तो अनाज बोहिए अगर एक दसक का सोच रहे है तो फल वाले पैड लगाईए और अगर एक सताब्दी का सोच रहे हैं तो सिक्षा से जुरी संस्थाएं बनाईए महराजा मादोरा उसिंद्या प्रसम जीने की उनकी यही सोच ततकाली लाप की नहीं बलकि आने वाली पीडियों के बविश्य को उज्वल बनाने की थी सिंद्या स्कूल उनकी इस दुर्गामी सोच का परणाम था वो जानते थे कि हुमन रिसोर्स की ताकत क्या होती है बहुत कम लोगों को पता होगा कि मादोरा उसिंद्या प्रिवहन कंपनी की स्थापना की थी वो आज भी दिल्ली में डी टी सी के रुप में चल रही है आने वाली पीडियों के लिए जलस सवरक्षन पर भी उनका उतना ही ध्यान था उन्होंने उस कालखन में पानी के लिए सींचाई के लिए एक बहुत बड़ी व्यवस्ता बनाई थी जो हरसी डेम है वो एक सो पचास वर्ष बाद भी एशिया का सबसे विशाल मिट्टी का बांध है इडेम आज भी लोगों के काम आ रहा है मादोरावजी के व्यक्तित्व से हम सभी के लिए ये दूर द्रश्टी सीखने ही हो गया है एड्यूकेशन हो करियर हो जीवन हो या फिर पोलिटिक्स शॉर्ट कट आपको भले कुछ तातकाली गलाप पहुचा दे लेकिन आपको लॉंग टर्म सोचने के साथ ही काम करना चाहिए जो भी व्यक्ति समाज में या सियासत में तातकाली गलाप स्वार्थ के लिए काम करता है उससे समाज का राष्ट का नुक्षान ही होता है साथियों साथ 2014 में जब देश ने मुझे ये प्रधान सेवक का दाईत्व दिया तो मेरे सामने भी दो आप्षन थे या तो सिर्फ तातकाली गलाप के लिए काम करें या फिर लॉंग टर्म एप्रोच को अपनाएं हमने ताय किया कि हम दो साल पांच साल आठ साल दस साल पनरा साल बिश साल ऐसे अलग अलग ताइम बेंट रखकर इन के लिए काम करेंगे आज आप कह सकते हैं कि हमारी सरकार को दस साल हो रहे हैं इन दस वर्षों में देश ने लॉंग तम प्लानिंग के साथ जो फैसले लिए हैं वो अभूत पुर्वा है हमने देश को कितने ही पैंडिंग फैसलों के बोज से मुक्त किया है साथ साल से दिमांड हो रही थी कि जम्मु कश्मी से आर्टिकल थी आर्टिकल थी सेवंटी को हटाये जाए ये काम हमारी सरकार ने किया चालीस साल से दिमांड हो रही थी कि पूर्वा फोजियों को बन रैंक बन पैंशिन दी जाए ये काम हमारी सरकार ने किया चालीस साल से दिमांड हो रही थी कि जी एस्टी को लागू करना है ये काम भी हमारी सरकार ने ही किया दसकों से मुस्लिम महलाएं तीन तलाग के खिलाब कानून बनाने की दिमांड कर रही थी तीन तलाग के खिलाब कानून भी हमारी सरकार के दौरान ही बना आपने देखा होगा अपि कुछ सब्ता पहले ही लोकसभार और विधान सब्ता में महिलाओं को रिजर्वेशन का कानून बनाया गया ये काम भी दसकों से पैंडिन था नारी शक्ती मंदन अदिनियम भी हमारी ही सरकार ने बनाया है मेरे पास कामों की इतनी लंबी लिस्टा है कि पूरी रात बिज्जाई ये तो कुछ बड़े फैसले मैं इसले बता रहा था क्योंकि अगर हमारी सरकार ये फैसले नहीं लेती तो इसका बोज किस पर ट्रांसफर होता अगर हम ये नहीं करते ते केरी फरोर कहा होता आपकी जनरेशन पर होता तो मैंने आपकी जनरेशन का कुछ बोज हलका कर दिया है और मेरी कोशिज यही है कि आज की यंग जनरेशन के लिए देश में एक बहुत ही पोजिटिव माहूल क्रेट हो एक ऐसा माहूल जिसमें आपकी जनरेशन के पास अपर्चुनिटी की कोई कमी न हो एक ऐसा माहूल जिसमें भारत का युवा बड़े सपने देखें और उसे प्राप्त भी करें ड्रीम बिग एन एच्ईू बिग और ये बात मैं आपसे इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जब सिंधिया स्कूल अपने देर सो साल पूरे करेगा एक अहें माल्स्टोन पर होगा ये माल्स्टोन होगा भारत की आजादी के सो साल आज हमने संकल्प लिया है कि इन अगले पचीश सालों में देश को विश्शित बना कर दिखाएंगे और ये आपको करना है भारती यंग जनरेशन को करना है मेरा विश्वास है आप युवाओं पर मेरा विश्वास है आप युवाओं के सामर्थ पर मेरा विश्वास है और मैं आशा करता हूँ कि आप इस सपनों को संजो करके काम करेंगे सपने संकल्प में बढ़ लेंगे और संकल्प को सिध्धी प्रात्त करने तक रुकेंगे नहीं अगले पतीस साल आपकी लाइब के लिए जितने जरूरी है उतने ही भारत के लिए भी जरूरी है सीन्दिया स्कूल के हर स्टूरंट का ये संकल्प होना चाहिए मैं बनाऊंगा विक्सिद भारत साथियों करोगे ना करोगे ना मैं नेशन फ़स की सोच के साथ हर काम करूँगा मैं इनोवेट करूँगा मैं रिसर्च करूँगा मैं प्रोफेशनल बॉल में रहूँ या फिर किसी भी प्लेस में मैं भारत को विक्सिद बना कर ही रहूँगा और साथियों जानते हैं मेरा इतना विश्वास सिंधिया स्कूल पर क्यों है क्योंकि आपके स्कूल के कुछ अलुमिनाईल को भी मैं भी बहुत करीब से जानता हूँ पीमो में राज्यमंत्री भाई जितन्जसी जी मंच पर बैटे हैं वो आपके स्कूल के एक में पड़े हुए है रेडियो पर जिनकी आवाज सुनकर हम मंत्र मुग्द हो जाते थे अमिन सयानी जी अभी जिनों ने आँ शांदार प्रस्तुती दी मीत ब्रदर्स और भुरुफूर दबंग सल्वान खान और मेरे मित्र नितिन मुकेश भी याँ बैठे है सिंधिया स्कूल के स्टूडन्ट का कैनवास इतना बड़ा है कि उसमें हमें हर तरह के रंग दिखिजाते हैं मेरे युवा साथियों विश्णू पुरान में लिखा है गायंती देवाहा किल गित कानी दन्यास्तुते भारत भूमी भागे अर्थात देवता भी यही गान करते हैं कि जिसने इस भारत भूमी में जन्म लिया है वे मनुश्य देवताओं से भी अधिक सवभागे शाली है आज भारत सफलता की जिस उंचाई पर है वो अभूत पुर्वा है पूरे विश्वम है भारत की धाक भारत की धाक जमी हुई है तेईस अगस को भारत चंद्रमा पर बहाँ पहुँचा जहां अब तक कोई देश नहीं पहुँच पाया था अभी जीट्वेंटी में भी आपने देखा है कैसे भारत का प्रचम लहरा है आज भारत दुनिया की फास्टेस ग्रोइंग लार्ज एकोनोमी है आज भारत ग्लोबल फिंटेक अडप्शन रेट में नमबर बन है आज भारत रियल टाइम डिजिटल टांजिक्शन करने में दुनिया में नमबर बन है आज भारत स्मार्ट फॉन डेटा कंजुमर के मामले में नमबर बन है आज भारत इंटरनेट यूजर्स की संख्या के मामले में दुनिया में नमबर दो पर है आज भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा mobile manufacturer है आज भारत में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा startup ecosystem है आज भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा energy consumer है आज भारत अंतरीक्ष में अपना स्पेस स्टेशन साफित कंदे की तैयारी कर रहा है आज सुबह ही आपने देखा है कि गगन यान की टेस्ट प्लाइट और क्रूउ इस्केप सिस्टिम का कैसे सफल परिक्षन किया गया है ग्वालियर में तो एरफोर्स का इतना बड़ा बेश है आपने आसमान में तेजस की उड़ान देखी है आपने समंदर में आएनेस विक्रांट की हुंकार देखी है आज भारत के लिए कुछ भी असंभव नहीं है भारत का बरता हुआ सामर्थ हर सेक्टर में आपके लिए नई पॉसिबिलिटी बना रहा है आप सोचिए साल 2014 से पहले हमारे यहां कुछ सो स्टार्ट अप्स हुआ करते थे आज भारत में स्टार्ट अप्स का आंकड़ा एक लाग के आसपास पहुँच रहा है बीते कुछ सालों में भारत में सो से जादा यूनिकॉन बने हैं आप लोग भी जानते हैं कि एक यूनिकॉन मतलब कम से कम आठ हजार करोड रुपी के कमपनी सिंधिया स्कूल के विद्यारतियों को भी यहां से जाने के बाद यूनिकॉन्स बनाने हैं अपने स्कूल और देश का नाम रोशन करना है दबाल इस यूर ऑश्टर और सरकार के तौर पर हमने भी आपके लिए नए नए सेक्टर्स ओपन कर दिये हैं पहले सेटिलाइट सिर्फ सरकार बनाती थी या विदेश से मंगाती थी हमने स्पेस सेक्टर को आप जैसे यूवाओं के लिए उसे भी ओपन कर दिया है हमने डिफेंस इक्विक्मेंट भी या तो सरकार बनाती थी या विदेश से मंगाती थी हमने डिफेंस सेक्टर को भी आप जैसे यूवाओं के लिए ओपन कर दिया ऐसे कितने ही सेक्टर से जब भारत में आपके लिए बन्द रहे हैं आपको मेकईन इंडिया के संकल्प को आगे बढाना है आपको आतमंदिर भर भारत के संकल्प को आगे बढाना है मेरा एक और मंत्र याद रखिएगा हमेशा आउट आप दे बॉक्स सोचिए जैसे जो तेरा दिजी के पिता जी हमारे मादराव सिंद्या जी जब रेल मंत्री थे तो उन्होंने सताब्दी ट्रेनों की शुरू करवाई थी इसके तीन दसक बाद तक भारत में फिर ऐसी आधुनिक ट्रेने नहीं शुरू हो पाई अब देश में बंदे भारत का भी जलवा है और कल ही नमो भारत के रप्तार भी आपने देखी है साथियों यहां आने से पहले मैं सिंधिया स्कूल के अलग-अलग हाउसिस के नाम देख रहा था और जो तेरा जिर्तिजी मुझे समझा भी रहे थे स्वराज के संकल्प से जुड़े वो नाम ही कितनी बड़ी प्रेना है आपके लिए शिवा जी हाउस महाज जी हाउस रानो जी हाउस दत्ता जी हाउस कनर खेड हाउस निमा जी हाउस मादव हाउस एक तरह से सब्त रुशियों की ताकत है आपके पास और मैं सोच रहा हूँ कि नवरात्री के इस पावन अवसर पर मैं आप सभी को नव टास्क भी दूँ क्योंकि स्कूल का कारकम हो और आप होमवर्ग न दें तो पुरा नहीं होता है तो मैं आज आपको नव टास्क देना चाहता हूँ याद रखोगे आपके आवाज दब गई भई क्या कारण है याद रखोगे उसको संकल पर बनाओगे जीवन भर उसको पुरा करने के लिए काम करोगे पहला आप लोग यहाँ जल सवरक्षां का इतना काम करते हैं बॉर्टर सिक्यूरिटी 21 सदी की बाधबड़ी चुनोती है इसके लिए आप लोगों को जागरुक करने का अभियान चलाईए दूसरा सिंधिया स्कूल में गाउं गोद लेने की परंपरा रही है आप लोग और भी गाउं जाईए वहाँ डिजिटल लेंदेन के प्रती लोगों को इनफॉर्म करिये तीसरा स्वच्षता का अमश्षद मद्द प्रदेश का इंदोर सफाई में नंबर बन हो अगर ये सिद्धी प्राप्त कर सकता है तो ही मेरा ग्वालियर क्यों नहीं हो सकता आप अपने शहर को स्वच्षता में नंबर बन बनाने का भी बिड़ा उठाईए चोथा वोकल फॉर लोकल जितना हो सके आप लोकल को स्थानिय प्रोडक्स को प्रमोट किए मेर इन इंडिया प्रोडक्स का ही इस्तेमाल करिए पांचवा ट्रावेल इन इंडिया फस जितना हो सके पहले अपना देश देखिए अपने देश में गुनिये फिर भी देशों का रूख कीजिए छठा नेचरल फार्मिंग के प्रती किसानों को जादा से जादा जाग रुख करिए ये धर्ती मा को बचाने के लिए बहुत जरूरी अभ्यान है सात्मा मिलेट्स को श्री अन्न को अपने जीवन में सामिल करिए इसका खूब प्रचार प्रसार करिए आप जानते हैं ना ये सूपर फुर होता है आठवा फिटनेस योग हो स्पॉर्स हो उसे भी अपने जीवन का अभिन्न हिस्सा बनाईए आज ही यहाँ मल्टी परपस स्पॉर्स कॉम्प्लेस का सेलान्याज भी हुआ है इसका भी आप खूब लाब उठाईए और नवा कम से कम एक गरीब परिवार की हैंड होल्डिंग जरूर करिए जब तक देश में एक भी गरीब ऐसा है जिसके पास गैस कनेक्शन नहीं बैंक एकाउंट नहीं पक्का घर नहीं आउश्मान काड नहीं है हम चैन से नहीं बैठेंगे भारत से गरीबी दूर करने के लिए ये बहुत जरूरी है इसी रास्ते पर चलकर जो भी कर रहा है वो मेगा स्केल पर कर रहा है इसलिए आपको भी अपने फ्यूचर को लेकर छोटा नहीं सोचना है आपके सपने और संकल्प दोनों बड़े होने चाहिए और मैं आपको ये भी बता दूँ आपका सपना आपका सपना आपका सपना ही मेरा संकल्प है आप अपने थौर्ट्स अपने आईडियाज नमो एप पर भी मेरे साथ शेयर कर सकते हैं और अब मैं वाट्सअप पर भी हूँ वहाँ आपसे आपसे कनेक्ट हो सकता हूँ आप चाहे तो अपने सिक्रेट्स भी शेयर कर सकते हैं और मैं आपको वाजा करता हूँ मैं कि जुकों नहीं बता हूँगा साथियों जीवन ऐसे ही हसी मजाग में चलते रहना चाहिए आप खुश रहिए स्वस्त रहिए मुझे आप सभी पर पूरा भरोसा है आपको याद रखना है सींद्या स्कूल सिर्फ एक संस्तान बर नहीं है बलकि एक विरासत है महराज माज़राव जी के संकल्पों को इसकूल ने आजादी के पहले और आजादी के बाद भी निरंतर आगे बढ़ाया है अब इसकी भड़ा आपके पास है थोड़ी देर पहले जिन युवा साथियों को पुरस्कूत किया गया है मैं उन्हें फिर से बढ़ाई देता हूँ एक बाद फिर सिंद्या स्कूल को और सभी युवा साथियों को बहतर भविश के लिए बहुत बहुत शुक्त आमना है आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद बश्कार तो गालियर में प्रदान मंत्री मोदी पहुंचे हूँ और यहाँ पर दरसल सिंद्या स्कूल का इस्थापना दिवस समारोह का युजन किया किया और एक सो पचीस पा स्थापना दिवस समारोह यहाँ पर मनहाया जा रहा है जिस पर प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने अपना संबोधन दिया और कुछ टास्क बच्चों को दिये हैं जो टास्क पूरे उन बच्चों को करने हैं उन्होंने का भी कि जो टास्क दिये जा रहा है क्या वे इस टास्कों को पूरा करने का काम करेंगे बताते मुझे मंत्री शिवराद सिंग जोहान भी यहाँ पर मौजूद हैं प्रदेश के राजजपाल भी यहाँ पर मौजूद हैं और जोती राद्यती सिंधिया सिंधिया स्कूल की उनके पूर्वत जो हैं उन्होंने شुरुआत की थी और आज जब सिंधिया स्कूल के 125 साल हो चुके हैं 125 बास था अपना दिवस समारो यहाँ पर मनाया जा रहा है तो श्चाठ्र उनके पर जजन और सिंधिया स्कूल से चुले तमाम वे लोग यहाँ पर मौजूद हैं और इस पाल के गवाहब बन रहे हैं तो यह सीधी तस्वीर आपको हम ग्वालियर से दिखा रहे हैं जो आपर सिंधिया स्कूल को बहुत खुपसूरती से सजाया गया दुलहन की तरह सजाया गया और गवालियर में प्रधान मंत्री पहुंचे थे सिंधिया स्कूल के स्थापना दिवस्तमारों में शामिल हुए पहले प्रधान मंत्री हैं नरेंद्र मोदी हाला कि इसके पहले जो प्रधान मंत्री रह चुके हैं वे सिंधिया स्कूल गए जरूर हैं लेकिन आपको बता द तस्वीरे भी आपको दिखा रहें कोचे देर पहले के भी तस्वीर जब प्रधान मंत्री यहां पर पहुंचे थे तो सिंधिया स्कूल का इस अपना दिवा समर हो आज मनाया गया और सबसे खास बात यह कि साड़े चार पचे कि आसपास प्रधान मंत्री को यहां पर पहुंचना था कारिकरम के मताबक वे पहुंचे और जो सिंधिया स्कूल की खासियत हैं जाए वो समाज स्वेवा की बात की जाए यहां पर जिस तरीके से जुचातर पढ़ते हैं उनके लिए स्पोर्ट्स कॉम् पीरिया आपको हम दिखा रहे हैं